हल्की हल्की गर्मियों की शुरुआत हो गई है। मन कर रहा है कुछ ठंडा सा खाने का। तो मैं बना रही हूँ आज थोड़े से ट्विस्ट और ट्रिक्स के साथ साबूदाना कस्टर्ड। तो चलिए, सबसे पहले मैंने लिया है एक कप दूध, उसमें डाली है मैंने चीनी। चीनी मैंने तो डाले हैं तीन चम्मच, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। और इसके बाद डाला है मैंने आधा कप भर के साबूदाना, जो मैंने चार घंटे पहले धोकर भिगो कर रख दिया था। साबूदाने को मैंने पूरे चार घंटे से भी ज़्यादा, शायद पाँच घंटे आप लगा लीजिए कि मैंने उसे भिगो कर रखा था। अब साबूदाना और दूध में अच्छे से उबाला आ गया है, ये पकने लगा है। अब मैं गैस को कर दूंगी सिम पर और यहाँ पर अब मैं एक बोल के अंदर लूँगी कस्टर्ड पाउडर। यहाँ मैंने एक कटोरी में लिया है, डेढ़ चम्मच मैंने कस्टर्ड पाउडर लिया था और मेरा जो स्पून है वो अच्छा थोड़ा सा बड़ा है। और इसमें अब मैं डालूँगी दो टेबल स्पून नॉर्मल टेम्परेचर पे रखा हुआ दूध। गर्म दूध नहीं डालना है, नहीं तो लम्स पड़ जाएंगे। तो नॉर्मल टेम्परेचर वाला दूध लीजिएगा या आप ठंडा दूध भी ले सकते हैं। और इसे अब अच्छे से घोल लेंगे ताकि कोई लम्स इसमें ना रह जाए। अच्छे से चलाते हुए घोलिएगा। घोलने के बाद मैं इसको ऐड करूँगी दूध के अंदर। कस्टर्ड तो आप लोगों ने काफ़ी बार खाया होगा, थोड़े से इसको ट्विस्ट के साथ बनाइएगा तो देखने में भी खूबसूरत लगेगा और खाने में भी टेस्टी लगता है। तो अब डाल दिया है मैंने इसमें कस्टर्ड पाउडर और इसे अब चलाते रहेंगे जब तक इसमें उबाला नहीं आ जाता। इसे छोड़िएगा नहीं, नहीं तो कस्टर्ड जो है वो नीचे लग जाएगा और फिर इसमें स्मेल आने लगेगी। आप इसमें छोटी इलायची भी डाल सकते हैं, अच्छे से खुशबू आ जाएगी इसके अंदर। अब यहाँ पर धीरे धीरे कस्टर्ड गाढ़ा होने लगा है। कस्टर्ड को ज़्यादा गाढ़ा मत करिएगा क्योंकि जब वो ठंडा होता है तो वो और ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है, फिर बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा तो अच्छा नहीं लगेगा। तो यहाँ कटोरी में थोड़ा सा कस्टर्ड रह गया था तो मैंने वही दूध में मिक्स करके वापस से डाल दिया है। और यहाँ धीरे धीरे आप देख रहे हैं कस्टर्ड गाढ़ा होना शुरू हो गया है। तो यहाँ इस स्टेज पे मैं कर दूंगी गैस को बंद और इसे होने देंगे अब ठंडा। जब इसे ठंडा करने रखें तो बीच बीच में इसमें एक बार चम्मच चला दें जिससे इस पर वो मलाई सी नहीं जमेगी। तो यहाँ पर हमारा कस्टर्ड हो गया था बिल्कुल ठंडा। अब मैंने इस जिस बोल में मुझे सर्व करना है उसमें डाल लिया है। अब मैं यहाँ ऐड करूँगी इसमें फ्रूट्स। मैंने डाला है अनार और अंगूर डाले हैं जिनको मैंने बीच में से काट लिया था, और साथ में मैंने डाला है केला, इसको मैंने छोटे छोटे पीसेस में काट लिया था। आपके पास जो भी फ्रूट्स रखे हों, एप्पल हो, ब्लैक वाले ग्रेप्स हों, और भी कोई फ्रूट आप इसमें डालना चाहें तो डाल सकते हैं। बस ऑरेंज मत डालिएगा, हाँ मैंगो वगैरह आप डाल सकते हैं। और यहाँ पर मैंने डाला है बादाम काट कर और काजू, जिसके मैंने दो टुकड़े कर दिए थे। आप किशमिश भी डाल सकते हैं, मेरे तो बच्चे नहीं खाते हैं किशमिश, इसलिए मैंने नहीं डाला है। इन सबको कर दिया मैंने अच्छे से मिक्स। फ्रिज में रखकर पहले अच्छे से ठंडा कर लीजिए, उसके बाद आप इसे सर्व करिए। मैं इसे सर्व कर रही हूँ आइसक्रीम कप्स के अंदर। आप आपके पास अगर आइसक्रीम रखी हो तो आप इसमें एक एक स्कूप आइसक्रीम का भी डाल सकते हैं। और ये देखिए, ये देखने में भी बहुत खूबसूरत लग रहा है और खाने में भी बहुत टेस्टी है। तो आप भी जाइए, बनाइए और इन्जॉय करिए इसे अपनी फैमिली के साथ। And thank you so much for watching my videos. God bless you all.